समाकलन का मूलभूत प्रमेय, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ इंटीग्रेशन। तो ये जो प्रमेय है इसका कथन कुछ इस प्रकार है। यदि स्मॉल एफ ऑफ एक्स बंद अंतराल ए टू बी में संतत हो तथा कैपिटल एफ ऑफ एक्स फलन स्मॉल एफ ऑफ एक्स का कोई अनिश्चित समाकल हो, तब हम लिख सकते हैं integration from a to b small f of x d x equal to capital F of x limit is from a to b equal to capital F of b minus capital F of a. क्रियाविधि, एक सतत फलन एफ ऑफ एक्स का निश्चित समाकल integration from a to b small f of x d x ज्ञात करने के लिए हम इस प्रक्रिया का पालन करेंगे, जिसमें पहला है स्वच्छ अचरों को छोड़ते हुए integration f of x d x को समाकलित कीजिए, यह मान हमें कैपिटल एफ ऑफ एक्स देगा। दूसरा कि कैपिटल एफ ऑफ बी व कैपिटल एफ ऑफ ए को ज्ञात कीजिए, और तीसरा कि capital F of b minus capital F of a की गणना कीजिए। यह दिए गए निश्चित समाकलन का मान है। तो इस प्रकार हम समाकलन की मूलभूत प्रमेय का उपयोग करके किसी भी दिए गए फलन का समाकलन ज्ञात कर सकते हैं। आइए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न। समाकलन का मूलभूत प्रमेय, यहाँ पर integration a to b small f of x d x, यदि f of x d x integration है, इसको सॉल्व करने पर आपको कैपिटल एफ ऑफ एक्स मिलता है। तो लिमिट को हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं फ्रॉम ए टू बी, और इसका मतलब होता है कि एक्स के स्थान पर एक बार आप बी रखेंगे, फिर माइनस साइन लगा करके ए रख करके आगे सॉल्व करेंगे। तो इसी पर प्रश्न आधारित है, जहां पर दिया गया है कि समाकलन के मौलिक प्रमेय के आधार पर निम्नांकित के मान ज्ञात कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है integration one to four d x upon square root x. ये मान निकालने के लिए पहले हम अप्लाई कर लेते हैं, पहले सिर्फ समाकलन सरल करते हैं, फिर बाद में हम लिमिट अप्लाई करेंगे। तो integration d x upon square root over x, इसका मतलब ये है कि x का power minus one by two, इसका हमें समाकलन करना है। तो x का power minus one by two का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x का power minus one by two plus one upon minus one by two plus one. सरल करने पर one minus one by two मिल जाएगा x का पावर वन बाई टू, और इसको भी सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा वन बाई टू। तो ये टू अंश में चला जाएगा और आपको मिल जाएगा टू इंटू एक्स का पावर वन बाई टू, या फिर आप लिख सकते हैं two square root over x.
तो अब integration one to four d x upon square root over x equal to two square root over x one to four. अब चूंकि दो जो है अचर राशि है, इसे बाहर आ जाएगा और एक, एक बार x के स्थान पर फोर रखेंगे तो ये मिलेगा वर्गमूल चार, फिर वर्गमूल एक। आगे सरल करेंगे, वर्गमूल चार का मान दो और वर्गमूल एक का मान एक, दो गुणा एक करेंगे मिल जाएगा दो। तो इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ integration one to four d x upon square root और एक्स इक्वल टू टू। तो ये इस दिए गए प्रश्न का उत्तर है। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है integration zero to pi by four cos of x plus pi by four d x. तो पहले हम समाकलन कर लेते हैं और फिर इसमें लिमिट लगा देंगे। तो cos of x plus pi by four d x, cos x का समाकलन होता है साइन एक्स, तो ये आपको मिल जाएगा sine of x plus pi by four और फिर इसका अवकलन से भाग देंगे एक्स के स्थान पर। एक्स के स्थान पर x plus pi by four है तो इसका एक मिल जाएगा और इसका पाई बाई फोर का जीरो मिल जाएगा, तो अल्टीमेटली अपॉन वन, तो इसे लिखते नहीं है। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है integration cos of x plus pi by four d x equal to sine of x plus pi by four. अब इसमें हम सीमा लगा देते हैं, तो लिखेंगे कि अब integration zero to pi by four cos of x plus pi by four d x equal to sine of x plus pi by four और इसमें हम लिमिट लगा देंगे zero to pi by four. एक बार x के स्थान पर आपको पाई बाई फोर रखना है तो आपको मिल जाएगा sine of pi by four plus pi by four, फिर minus sine of zero plus pi by four. Solve करेंगे तो मिल जाएगा sine of pi by two minus sine of pi by four. Sine of pi by two sine ninety one और sine pi by four one by square root two. तो इस प्रकार आपको मिल रहा है zero to integration zero to pi by four cos of x plus pi by four d x equal to one minus one by root two. तो ये दिए गए प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न दिया गया है integration pi by four to pi by two cos theta into cosec square theta d theta. पहले इसे सरल कर लेते हैं समाकलन को और फिर हम इसमें बाद में लिमिट अप्लाई कर देंगे। तो ये cosec square theta d theta, कॉस थीटा को प्रथम फलन मान करके चलते हैं और कोसेक स्क्वायर थीटा को दूसरा फलन। तो जैसा कि आप जानते हैं integration u v x u v d x equal to u integration v d x minus d by d x of v integration v d x then whole integration d x. ये खंडशः समाकलन का सूत्र होता है। इस सूत्र का उपयोग करके हम इसे सरल करेंगे। प्रथम फलन कॉस थीटा, दूसरे फलन का समाकलन तो ये cosec square theta d theta, फिर minus d by d theta of cos theta, फिर दूसरे फलन का समाकलन cosec square theta d theta, और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। आगे सरल करेंगे। Cos theta, cosec square theta का समाकलन मिलता है माइनस कॉट थीटा, तो हम लिखेंगे माइनस कॉट थीटा, फिर माइनस कॉस थीटा का कॉस थीटा का अवकलन मिलता है माइनस साइन थीटा, और फिर से आप कॉस कोसेक स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन करेंगे तो मिल जाएगा minus cot theta d theta. Minus और माइनस अल्टीमेटली प्लस हो जाएंगे। अब ये है आपका कॉस थीटा, कॉट थीटा को आप लिख सकते हैं cos theta upon sine theta minus ये साइन थीटा और कॉट थीटा को आप लिख सकते हैं cos theta upon sine theta, फिर ये डी थीटा। ये साइन थीटा और ये साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा। कॉस थीटा और कॉस थीटा का मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं आप कॉस स्क्वायर थीटा और ये अपॉन साइन थीटा। फिर ये integration cos theta d theta solve करने पर आपको मिल जाएगा cos square theta upon sine theta, cos theta का इंटीग्रेशन साइन थीटा, ये आपको मिल गया साइन थीटा। यहाँ पर ये माइनस साइन है, ये माइनस साइन यहाँ पर आ जाएगा, तो अल्टीमेटली इसका इंटीग्रेशन जो है cos theta into cosec square theta d theta का समाकलन हमें ये मिल रहा है। अब आगे इसमें हम लिमिट अप्लाई कर देंगे और हमें जो चाहिए वह मिल जाएगा। तो इस प्रकार integration pi by four to pi by two cos theta into cosec square theta d theta equal to cos square theta upon sine theta minus sine theta pi by four to pi by two, और ये माइनस साइन में आया हुआ है, यहाँ पर ये माइनस साइन है, ये प्लस आ जाएगा अगर माइनस माइनस लिखे तो। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। पहले थीटा के स्थान पर पाई बाई टू रखेंगे तो cos square pi by two upon Sine pi by two plus sine pi by two, फिर minus cos square pi by four upon sine pi by four, फिर minus sine pi by four. Cos ninety zero होता है तो ज़ीरो का स्क्वायर अल्टीमेटली ये जो टर्म है वो अल्टीमेटली आपको ज़ीरो मिलने वाला है। तो zero plus sine pi by two ये आपको मिल जाएगा वन, फिर minus one by root two into one by root two आप लिख सकते हैं, और साइन पाई बाई टू आपको मिल, पाई बाई फोर आपको मिल जाएगा वन बाई रूट टू, फिर minus one by root two, ये एक पद और ये एक पद कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा माइनस साइन वन माइनस ये वन बाई रूट टू और वन बाई रूट टू, तो टू रूट टू। इसे और आगे सॉल्व करेंगे तो आप लिख सकते हैं टू रूट टू ये वाला पद, फिर ये माइनस वन। तो ये जो दिया गया फलन था integration pi by four to pi by two cos theta cosec square theta d theta, ये आपको उत्तर मिल चुका है। इसमें चौथा प्रश्न देखते हैं जिसमें दिया गया है integration zero to pi by two square root over one plus sine x d x. पहले इसे सरल कर लेते हैं और फिर इसमें लिमिट अप्लाई कर देंगे। Integration one plus sine x d x, इसे हम लिख सकते हैं वन के स्थान पर हम लिखते हैं sine square x by two plus cos square x by two plus sine x के स्थान पर लिखेंगे two sine x by two cos x by two और फिर ये डी एक्स। तो आप देख रहे हैं कि वर्गमूल के अंदर जो राशि हमें दिखाई दे रही है it is nothing but sine of x by two plus cos of x by two का होल स्क्वायर और फिर ये डी एक्स। वर्गमूल और वर्ग एक दूसरे को निरस्त कर देंगे और आपको मिल जाएगा sine of x by two, sine of x by two, sine of x by two plus cos of x by two, इसका हमें समाकलन करना है। साइन का होता है माइनस कॉस, तो ये मिल जाएगा minus cos of x by two upon one by two. फिर कॉस का समाकलन होता है साइन, तो ये sine of x by two upon one by two. तो अल्टीमेटली जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा two sine by sine of x by two minus cos of x by two. तो ये हमें सिर्फ समान, सामान्य समाकलन का मान प्राप्त हो रहा है। अब जब हम इसमें लिमिट अप्लाई कर देंगे zero to pi by two integration one plus square root over one plus sine x d x equal to two sine of x by two minus cos of x by two, ये zero to pi by two, ये वैल्यू पुट कर देते हैं। तो पहले x के स्थान पर पाई बाई टू रखेंगे तो आपको मिल जाएगा sine of pi by four, x के स्थान पर पाई बाई टू तो ये टू और टू मल्टीप्लाई होकर के फोर, फिर कॉस पाई बाई फोर, फिर माइनस साइन जीरो, माइनस और minus plus cos pi by plus cos zero degree, तो two into sine pi by four one by root two, cos pi by four one by root two, sine zero zero, cos zero one, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा टू। तो इस तरीके से integration zero to pi by two square root over one plus sine x d x, इसका मान हमें दो प्राप्त हो रहा है। यही इस प्रश्न का उत्तर है। इस प्रश्न को हम वैकल्पिक विधि के द्वारा भी सरल कर सकते हैं, आवश्यक नहीं है कि इसे सरल करने का सिर्फ यही एक, यही एक विधि है। चलिए आगे देखते हैं इसकी दूसरी वैकल्पिक विधि। माना कि जो दिया गया फलन है, जो समय समाकलन ज्ञात करना है, ये i के बराबर है। अब हम जो sin x है उसे cos के पदों में लिखेंगे, तो आप इसे लिख सकते हैं one plus cos pi by two minus x. अब चूंकि आपको पता है कि वन प्लस कॉस थीटा ये आपको मिलता है two cos square theta by two, तो इसे आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा integration zero to pi by two square root over two cos square angle का हाफ, तो ये pi by four minus x by two d x. वर्गमूल दो अचर राशि है, लिमिट के बाहर आ जाएगा, ये zero to pi by two और फिर स्क्वायर रूट है और स्क्वायर है, तो ये आपको मिल जाएगा cos of pi by four minus x by two d x. Cos का समाकलन साइन होता है, तो ये आपको मिल जाएगा sine of pi by four minus x by two, और ये अपॉन में मिल जाएगा, ये तो अचर राशि है, पाई बाई फोर का अवकलन जीरो हो जाएगा, और ये आपको मिल जाएगा माइनस वन बाई टू, और यहाँ पर लिमिट अप्लाई होगा zero to pi by two. ये माइनस साइन यहाँ पर आ जाएगा और टू ऊपर चला जाएगा तो मिल जाएगा माइनस टू रूट टू, और फिर ये फलन का मान साइन पाई बाई फोर, पहले x के स्थान पर पाई बाई टू रखेंगे तो पाई बाई टू और अपॉन टू मिल जाएगा pi by four फिर minus sine pi by four minus zero, minus two root two sine pi by four pi by four sine zero और फिर minus sine pi by four, ये तो आपको मिल जाएगा zero minus two root two zero minus one by square root two. Ultimately minus और माइनस प्लस मिल जाएगा, two root two upon root two, root two root two cancel हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है zero to pi by two square root over one plus sine x d x equal to two.